तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल FANTASY DOORDARSHAN OFFICIAL में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे KCA women's T twenty challengers का जो मुकाबला खेला जाएगा team Amber versus team Emerald के बीच। जैसा कि आप लोगों को पता है, हम एमरल्ड का जो भी मैच हो रहा है वो लगातार कवर करते हुए चल रहे हैं अभी फिलहाल। अगर टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया है तो फर्स्ट प्लस पॉइंट आपके लिए बन जाता है, आप टेलीग्राम को जल्दी से ज्वाइन कर लो, जहां पर आपको फास्ट एंड फाइनल अपडेट देखने को मिलता है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो कुछ भी टीम आती है भाई मैच की, वो आपको वहीं देखने को मिलेगी और आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी। मैं एक बार इंटरफेस शो कर देता हूँ टेलीग्राम का, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस है। फेक चैनल से बचकर रहेगा, फेक चैनल हमारा एक भी नहीं है भाई, बिल्कुल प्राइम वगैरह आपसे नहीं लेते, एक रुपये चार्ज नहीं लेते आपसे। हर मैचेस की टीम आपको देते हैं और प्लस आपको थंबनेल वगैरह और यूट्यूब का लिंक वगैरह भी देखने को मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। तो जल्दी से वाजिब टेलीग्राम चैनल को ही ज्वाइन कीजिएगा, बाकी और अदर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं कीजिएगा, जो फेक रहेगा उससे बचकर रहिएगा, ठीक है। होता क्या है, इन लोग आपसे प्राइम लेकर फिर आपको फिर आ, मतलब आपको ब्लॉक कर देंगे, फिर पैसा वगैरह लेकर आपको ब्लॉक कर देंगे, फिर आपको टीम्स वगैरह नहीं देंगे। तो इसमें बदनामी भाई हमारी हो रही है, इसलिए डेफिनेटली आप सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक गिवन है उसी से क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा। तो इस वाले मैच को स्टार्ट करने से पहले आपके लिए ला चुका हूँ एक धमाकेदार एप्लीकेशन। भाई जिन लोग जुड़ चुके हो उन लोग का उन लोग को तो पता ही होगा उस एप्लीकेशन के बारे में, बाकी अभी जो नहीं जुड़े हो उन लोग के लिए भाई धमाकेदार एप्लीकेशन है। dream11 पे मिनिमम विड्रॉ डेढ़ सौ रुपये है, बट मैं एक ऐसे एप्लीकेशन लेकर आया हूँ जिसमें मिनिमम विड्रॉ मात्र टेन रुपीज़ से आप पोकर वगैरह खेलने में एक्सपर्ट हो तो वो भी खेल सकते हो, प्लस मैचेस वगैरह भी लगा सकते हो। कौन कौन सी क्रिकेट की लगा सकते हो भाई, पुरानी है ये कॉन्टेस्ट आपको बढ़ते भरते हुए नजर आएगी, बट कॉम्पिटिशन बहुत ही ज़्यादा लो है। अगर आप हाई एंट्री में जाते हो, हाई एंट्री वाला कॉन्टेस्ट खेलते हो तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा अर्निंग देखने को मिलेगा, जो कि मैं खुद करते हुए नजर आ रहा हूँ। कबड्डी की मैचेस आपको देखने को मिल जाएगी, फुटबॉल के भी देखने को मिल जाएगी, सभी मैचेस वहाँ आपको दिखती है और आप उसमें खेल सकते हो। कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा लो है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना देर के हुए। Team Amber versus team Emerald का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास रहने वाला है स्मॉल लीग वालों के लिए, और ग्रैंड लीग वालों का टीम आपको मैं अपडेट कर देगा टेलीग्राम पर। अगर आप कमेंट करते हो नीचे ग्रैंड लीग की भी टीम चाहिए तो मैं आपको टेलीग्राम पर ग्रैंड लीग की भी टीम प्रोवाइड कर दूंगा। अभी होता क्या है इस वाले मैच में, वुमेन्स का मैच है, जैसा कि आप लोग को पता है KCA T twenty women's का मैच खेला जा रहा है, तो इसमें आपको चेंजेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, जिसके फास्ट एंड फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिल जाती है। अब यहाँ बैट विकेट कीपर सेक्शन से दो ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, एक आपको एम अबीना दिख जाती हैं और एक आपको जयचंद्रा दिख जाती है, ठीक है। परफॉर्मेंस दोनों की ही अलग अलग है, batting order भी दोनों का अलग अलग है, बट लोग इनको सेलेक्ट एक मैच में बहुत ही ज़्यादा कर लिए, एक मैच में बहुत ही कम कर रहे हैं। ऑन एन एवरेज अगर देखा जाए तो दोनों का परफॉर्मेंस एकदम सेम रहने वाला है। अगर मैं जयचंद्रा का रिकॉर्ड आपको दिखाऊं तो एक मैच छब्बीस गया है, एक मैच सात गया है, बट वहीं अगर मैं नेक्स्ट आपको अबीना के रिकॉर्ड बताता हूँ तो ये बाईस गई है एक मैच और एक मैच इसका पाँच गया है। तो परफॉर्मेंस दोनों का अलग अलग है। ज़्यादातर लोग अबीना के साथ जाते हुए नजर आएंगे और कुछ लोग आपको जयचंद्रा के साथ भी जाते हुए नजर आएंगे, बट मेरी रिकमेंडेशन आई रहेगी आप स्मॉल लीग खेल रहे हो तो थोड़ा सा आपको रिस्क लेना पड़ेगा, एबीना के साथ जाना पड़ेगा, जिससे आपकी थोड़ी सी डिफरेंशियल कॉम्बिनेशन वाली टीम क्रिएट हो जाए। और एबीना का एक प्लस पॉइंट ये है, एमरल्ड की तरफ से अपने अपने को तीसरे या चौथे नंबर पर बैटिंग कराते हुए जरूर से दिखेगी। अगर मैं जयचंद्रा की बात करता हूँ तो ये भी थर्ड और फोर्थ नंबर की प्लेयर है, कोई फिक्स नहीं रहता इसका भी batting order. तो जो पहले आपको बैटिंग कराते हुए नजर आएगा उस प्लेयर को ट्राई करना है। मान लो EME की तरफ से पहले बैटिंग हो रहा है तो एबीना को ट्राई कर लेना, वरना आप जयचंद्रा के साथ जा सकते हो, ठीक है। फाइनल टीम टेलीग्राम में अलग आएगी तो उसकी अपडेट आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी, इसलिए जुड़ जाएगा, क्योंकि वो टीम जो आती है वो लाइनअप के बेस पर आती है और जो पिच कंडीशन रहता है उसके बेस पर आती है, ठीक है। तो इसलिए टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। बैटिंग सेक्शन से अगर नेक्स्ट ऑप्शन अपना देखा जाए तो सबसे सेफेस्ट ऑप्शन आपको अंशु दिख जाती है, जो कि EMB के तरफ से आपको खेलते हुए दिखेगी। दो मैच में ऑन एन एवरेज पॉइंट आपको देते हुए नजर आई है। बिल्कुल ऐसा भी नहीं हुआ है कि भाई आप इनको सेलेक्ट किए हो और बिल्कुल आपको लॉस में ले गई हो, बिल्कुल मेरे ख्याल से ऐसा नहीं हुआ होगा किसी के साथ भी। तो बिल्कुल आप इनको ट्राई करते हुए चलेगा और इनके साथ रिस्क मत लीजिएगा, क्योंकि अगर ये एक बार ये चल जाती है प्लेयर तो वन साइडर आपको वॉर्न भी करा सकती हैं। कुछ ऐसे प्लेयर्स भी हैं इनमें जो आपको डेफिनेटली अच्छा खासा पॉइंट के साथ साथ अच्छा खासा आपको हर मैच में सपोर्ट भी देते हुए नजर आ रही है। स्मॉल लीग में अगर आप जब जब उनको ट्राई करोगे सिलेक्शन कम रहता है तो आपको विनिंग्स ज़्यादा दे-, देखने को मिलेगी। स्मॉल लीग का फ़ायदा यही रहता है कि मान लो आप हेड टू हेड के मैच में ज़्यादातर रिकमेंडेशन करता हूँ, अगर आप दस हज़ार वाले कॉन्टेस्ट भी खेल रहे हो तो हेड टू हेड ही खेला करो और एच थ्री एच का तभी खेला करो जब मैं बोला करूँ टेलीग्राम में इन्वेस्टमेंट नॉर्मल करो, जिसमें आपको एच थ्री एच खेलना है। हेड टू हेड तभी खेलना जब आपको इन्वेस्टमेंट हाई रखना है, ठीक है। उसमें क्या होता है, कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा कम रहता है, एक दो प्लेयर का फ़र्क रहता है जो कि आप ईजिली तरीके से मैनेज कर सकते हो। अब होता क्या है, मान लो मैंने सजना को ट्राई कर लिया, बाकी सब लोगों ने ड्रॉप किया, तो यहाँ जो मुझे प्लस पॉइंट मिलेगा वो और किसी को मिलेगा? बिल्कुल नहीं मिलने वाला। अक्षय सदानंद को ट्राई कर लीजिएगा, आज के इस मैच में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक तरीके से आपको पॉइंट्स देते हुए नजर आई है। जैसा कि मैं कल वाले मैच में बताया ही था आपको कि आपको इसको ट्राई करना ही करना है। और यहाँ पर सही सदरना भी आपको पॉइंट देते हुए नजर आई है। भाई दोनों की पारी बहुत ही ज़्यादा शानदार जा रही है, इनको आप एज अ कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, बिल्कुल आपके लिए सेफेस्ट और वाइस कैप्टन के भी सेफेस्ट ऑप्शन आपको मिल जाती है, ठीक है। बिल्कुल इनके साथ आपको रिस्क नहीं लेना है। डिया का कोई खास रिकॉर्ड नहीं है, इसके साथ बहुत कम लोग जाएंगे। अगर आप जाना चाहते हो तो जा, जा चले जाइएगा भाई, बाकी मेरी रिकमेंडेशन आपको इसके तरफ से तो बिल्कुल ना रहने वाली है, आप इनको मत ट्राई कीजिए, चल जाएगा। आप सैनल अथीरा को ट्राई कर लीजिएगा, मिनी जीएल वगैरह में डिफरेंशियल का काम कर जाएगी और आपको पॉइंट्स भी अच्छे से देते हुए नजर आएगी। अगर किसी और प्लेयर के साथ जाना चाहते हो तो इसको ड्रॉप कर दीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ आपको EME की तरफ से अंसवारा दिख जाती है, जो कि अपने दोनों मैचेस से बहुत ही शानदार मुकाबला खेलकर और अच्छे खासी पॉइंट्स देते हुए आपको नजर आ रही है, ठीक है। तो उस बेसिस पर, उस कॉन्टेस्ट के बेसिस पर, उस प्राइस पोल के बेसिस पर अपन सभी प्लेयर्स को सेलेक्ट करते हुए चल रहे हैं। लास्ट मैच नौसाद के बारे में बताया था, नौसाद अच्छी प्लेयर है, ट्रायल में आपके लिए काम आ जाएगी, चलते हुए भी आपको नजर आती है। हरे कृष्णा भी बहुत ही बेस्ट प्लेयर है, इसको भी नहीं ड्रॉप कर सकते अपन। जिप्सा जे जिप्सा का रिकॉर्ड उतना कोई खास नहीं है, एक मैच चली थी, सेकंड मैच चलते हुए नजर आएगी, कोई फिक्स नहीं है, बट लोग ट्राई कर रहे हैं, मिनी जीआर वगैरह में ट्राई कर लीजिएगा। मेरे पास अथीरा से बेस्ट ऑप्शन और कोई नहीं मिल रहा मुझे शायद। तो मेरा जो फाइनल टीम रहेगा कुछ इस प्रकार से रहेगा। इसमें चेंजेस आपको टेलीग्राम पर देखने को मिलेंगे। टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया है डिस्क्रिप्शन में लिंक बना है, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। अब देखो मैं इसका प्रीव्यू बताकर पहले इनका परफॉर्मेंस क्लियर कर दूँ और batting order क्लियर कर दूँ, जिससे आपके मन में जो शंका आ रही हो वो क्लियर हो जाए कि भाई बैटिंग सेक्शन से आपने इन्हीं को क्यों ट्राई किया। अब देखो होता क्या है, अगर मान लो टी ट्वेंटी का मैच है, ओपनर्स आपके चल जा रहे हैं, तो आपको मिडिल ऑर्डर के प्लेयर्स को रखने की कोई ज़रूरत है नहीं है बिल्कुल भी। तो ये चीज़ को ध्यान में रखते हुए थोड़े प्लेयर्स को मैंने ट्राई किया अपने टीम में, जिसका कॉम्बिनेशन अगर आप बैठा कर चलते हो तो ईजिली तरीके से आपकी विनिंग हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ देखो मैंने एबिना को ट्राई किया है विकेट कीपर सेक्शन से, जो कि हमारे लिए खास ऑप्शन है। अपने टीम की तरफ से थर्ड डाउन पर बैटिंग कराते हुए आपको जरूर से नजर आएगी। नेक्स्ट आपको जी दिव्या दिख जाती है, जो कि अपने टीम के तरफ से, इसका कोई batting order फिक्स नहीं रहता, पहले ही मैं आपको बता देता हूँ। फिर, फिर भी आपको तीसरे से सेकंड डाउन पे भी बैटिंग कराते हुए आपको दिख सकती है, ठीक है। नेक्स्ट आपको अंशु दिख जाती है, जो कि अपने टीम की तरफ से फर्स्ट ऑर्डर पे बैटिंग कराते हुए दिखती है ज़्यादातर केस में, बट कभी कभार मिडिल में भी भेज दिया जाता है। सजना का तो टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, टॉप ऑर्डर में आपको बैटिंग कराते हुए जरूर से नजर आएगी, बाकी बॉलिंग से आपको पॉइंट देगी। हरे कृष्णा का भी वही है, फोर्थ नंबर पे आपको बैटिंग कराते हुए नजर आएगी, बट बाकी सब आपको बॉलिंग से पॉइंट देते हुए नजर आएगी, ठीक है। अब यहाँ मेन जो ओपनर्स अपने मिल जाते हैं, एक सदानंद आपको दिख जाएगी, एक शशिधरन मिल जाएगी। ये दोनों टीम के ओपनर्स हैं, दोनों ही आपको ओपनिंग कराते हुए नजर आएंगे, तो इन दोनों को जरूर से ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट आपको दृश्या दिख जाएगी अपने टीम की तरफ से चौथे नंबर पे बैटिंग कराते हुए दिख जाएगी। तीसरे नंबर पे अबीना है आपके लिए, और एथायरा को आप एज अ डिफरेंशियल के रूप में ट्राई कर सकते हो। इनको मेरे ख्याल से अपलिफ्ट भी किया जा सकता है, तो ये भी याद रखिएगा। नौ सात का भी अलग ऑप्शन है, ये आपको बैटिंग कराते हुए ज़्यादा अच्छे से नहीं तो बॉलिंग कराते हुए आपको डेफिनेटली नजर आएगी। चार ओवर तो प्रॉपर इनको मिलेंगे ही मिलेंगे। अंसवारा का भी वही रिकॉर्ड है, चार ओवर प्रॉपर आपको डालने को मिलेगी ही मिलेगी, इसलिए मैंने उनको भी एज अ प्लेयर के रूप में ट्राई कर लिया। तो मेरी जो टीम कॉम्बिनेशन है आपने देख ली होगी, किन किन प्लेयर्स के साथ गया हूँ ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की जहाँ तक बात आती है तो मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट ऑप्शन आपको यही दिखेगा। अगर आप थोड़े से डिफरेंशियल में जाना चाहो तो सदानंद के साथ जा सकते हो, और उससे थोड़े से ज़्यादा रिस्क लेना चाहो तो अंसवारा आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो यही मेरी टीम रहेगी, अंसवारा के साथ ही फाइनल कर देते हैं। और कुछ भी अपडेट होगा मैं आपको टेलीग्राम पे कर देगा। मिलता है हमारा नेक्स्ट वीडियो में नया एनालिसिस के साथ।